नमस्कार, स्वागत है आपका Commodity Fatafat वीकेंड स्पेशल में, जहां हम आपको commodity market में अगले हफ्ते आपको क्या करना चाहिए, gold silver में अगले हफ्ते की रणनीति क्या होनी चाहिए आपकी, Crude मेटल्स के लिए किस तरह की रणनीति ट्रेडर्स को और इन्वेस्टर्स को बनानी होगी, और साथ ही एग्री मार्केट पर अगले हफ्ते के लिए क्या राय बन रही है, तमाम मुद्दों पर आज हम चर्चा करेंगे। आपके पास कोई भी सवाल होंगे तो उन सवालों के जवाब भी दिए जाएंगे। हमारा नंबर है nine one three six nine three four zero five eight. इस नंबर पर आप nine one three six nine three four zero six five इस नंबर पे आप अपने सवाल हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही अपना नाम, अपने शहर का नाम और सिर्फ कमोडिटी से जुड़े हुए सवाल ही आप इस नंबर पर भेजें। हमारे तीन मेहमान जो आपके सवालों के जवाब देने वाले हैं, प्रथमेश माल्या हैं एंजल वन से, मानव मोती हैं मोतीलाल ओसवाल से, और क्यूमर्स सादरी हैं, सीईओ हैं अवांस एंटरप्राइजेस के। और आगे हमारे साथ तीन और मेहमान होंगे। हमारे साथ दिनेश सोमानी होंगे जो लाइव जुड़ेंगे। एक वेल्थ क्रिएटर्स के लिए एक मीट चल रही है महेश्वरी वेल्थ क्रिएटर्स की, वहां पर सीधे दिनेश सोमानी जी से जुड़ेंगे। वहां पर स्वदेश के कुछ व्यूअर्स फॉलोअर्स भी बैठे हुए हैं, उनसे हम डायरेक्ट इंटरेक्ट करेंगे। आगे लैब डायमंड पर बात करने के लिए हमारे साथ महेश सोनानी होंगे जो चेयरमैन है सोनानी इंडस्ट्रीज के, और खाने के तेल के मार्केट पर बातचीत करने के लिए नीरव देसाई होंगे जो जीजीएन रिसर्च के पार्टनर है। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले दिनेश जी के पास चलते हैं। दिनेश जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे दर्शकों के बीच खड़े हैं। बताइए सर, उन लोगों के बीच उत्साह क्या है और commodity market में अगले हफ्ते के लिए आप उनको क्या राय देना चाहेंगे जो आपके साथ है उनके लिए, और जो बाकी दर्शक जो देश भर से देख रहे हैं हमें, उनके लिए क्या राय देंगे अगले हफ्ते के लिए?
अ, मैं यहाँ पहुंचा कल सुबह से और मुझे पता चला कि यहाँ विश्व मोहन जी के डाई हार्ट फैंस हैं और ET Now Swadesh के बहुत ज्यादा दर्शक हैं। तो मैंने, उन्होंने कहा, मुझे रिक्वेस्ट किया कि यार एक बार आप हमें लाइव करवा दीजिए और हमारी बात विश्व मोहन जी तक जरूर पहुंचा दीजिए। तो मैंने आप ही के थ्रू ये बता रहा हूं मैं आपको, देखिए आप कितने सारे दर्शक हैं हमारे पास में और ये सारे आपके बड़े फैन हैं। बोलिए विश्व मोहन जी, विश्व मोहन जी।
बहुत शुक्रिया सोमानी जी, इस प्यार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया कि लोग हमें देखते हैं, पसंद करते हैं, और आप जैसे Experts हैं जो लगातार उनके लिए मेहनत करते हैं और उनके लिए नए नए कॉल्स, नए नए एडवाइस, नई सलाह आप लेकर आते हैं। अगले हफ्ते भी उन दर्शकों के लिए जो आपके साथ है और बाकी दर्शक जो देश भर से हमें देख रहे हैं, उनके लिए commodity market में कहां पर उनको फोकस करना चाहिए, किस कमोडिटी पर उनको नजर रखनी चाहिए अगले हफ्ते के लिए, क्या राय है?
जी, सबसे बड़ी मेरी जो टॉप पिक है वो gold रहेगी सर। सत्तर हजार चार सौ अस्सी, सत्तर हजार पांच सौ के आसपास मुझे लगता है कि gold में खरीदारी करनी चाहिए।
हम्म हम्म
नेक्स्ट वीक एंड तक मुझे लगता है इकहत्तर सात सौ के लेवल, मतलब यहां से करीब करीब हजार से बारह सौ रुपए की तेजी मुझे समझ में आती है। और सत्तर हजार का एक बेसलाइन सपोर्ट बन चुका है gold, मुझे नहीं लगता इसके नीचे भी ट्रेड होने की कोई संभावना है। तो आने वाले सप्ताह के लिए gold मेरी बेस्ट पिक है।
ओके, और चांदी को लेकर दिनेश जी क्या राय दे रहे हैं? चांदी में किस तरह की चाल अगले हफ्ते आपको दिख रही है?
जी बिल्कुल, अस्सी आठ सौ ये शॉर्ट टर्म सपोर्ट जोन है और मुझे लगता है अभी इक्यासी आठ सौ के आसपास इंट्राडे में बाय कर सकते हैं। बयासी पांच सौ तिरासी हजार पचास के लेवल्स हमें एक या दो दिन में देखने मिल सकते हैं। एटी वन थ्री हंड्रेड का इसमें शॉर्ट टर्म के हिसाब से स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए। चौरासी सात सौ के ऊपर अगर silver क्लोज आती है तो मुझे लगता है हमें दोबारा अट्ठासी हजार के लेवल्स देखने मिल सकते हैं।
ओके, और मेटल्स में जाते जाते दिनेश जी आखिरी सवाल आपसे, बेस मेटल्स में ट्रेडर्स के लिए कहां पे मौके हैं? पोजिशनली आपको कोई टॉपिक हो मेटल्स में?
बिल्कुल, कॉपर मुझे पहले से ही स्ट्रॉन्ग लग रहा था, मुझे लग रहा था सात सौ सड़सठ का एक बेसलाइन सपोर्ट बन चुका है और सात सौ पंचानवे के ऊपर अभी ये बहुत बढ़िया सस्टेन कर रहा है। मुझे लगता है आने वाले नेक्स्ट वीक में आठ सौ दस के लेवल्स हमें देखने मिल सकते हैं। सेवन एटी एट का स्टॉप लॉस मद्देनजर रखना चाहिए।
ओके, तो माहेश्वरी वेल्थ क्रिएटर्स मीट में दिनेश जी है, जहां पर तमाम दर्शकों के बीच में जो ET Now Swadesh के दर्शक है उनके साथ वहां पर बैठे हुए। शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला और हमारे दर्शकों को अगले हफ्ते के हिसाब से राय भी दे दी। फटाफट से आपने नॉन एग्री मार्केट पर अपनी राय रख दी और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरह से आप हमारे दर्शकों के लिए मेहनत करते रहें और अपनी शानदार कॉल्स के साथ हमारे साथ जुड़ते रहें। चलिए आगे बढ़ते, हमारे साथ कुछ और मेहमान स्टूडियो में और बाहर भी मौजूद है। सबसे पहले मानव आपके पास आएंगे। Gold और silver अगले हफ्ते के हिसाब से लोग जानना चाह रहे थे कि किस तरह की चाल रहेगी। दिनेश जी को लग रहा है कि ये तेजी कंटिन्यू अगले हफ्ते हो सकती है। आपकी राय क्या बन रही है पोजिशनली अगले हफ्ते के हिसाब से?
बिल्कुल विश्व, मैं सहमत हूँ दिनेश जी से। जो उन्होंने कहा सत्तर हज़ार का एक बेसलाइन अब सपोर्ट है, वो काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग पकड़ के रखा हुआ है। तो मेरे ख्याल से नीचे में सत्तर पाँच सौ, सत्तर छः सौ के आसपास अगर भाव मिलते हैं तो वहाँ पे एक अच्छी बाइंग हमें करनी चाहिए। एक बेसलाइन अच्छा सपोर्ट है। स्टॉप लॉस सत्तर तीन सौ, सत्तर दो सौ के आसपास आसपास का हम रख सकते हैं। और इमीडिएट बेसिस पे इकहत्तर दो सौ से इकहत्तर पाँच सौ की एक रेंज है, वो टारगेट जोन्स हो सकते हैं। अगर उसके ऊपर हमें भाव निकलते हुए दिखते हैं आ, तो और ज़्यादा तेज़ी हम आते हुए देख सकते हैं। इमीडिएट उसके ऊपर मेरे ख्याल से सेवेंटी टू टू हंड्रेड का बहत्तर दो सौ का एक टारगेट डेफिनेटली आ सकता है। लेकिन इमीडिएट अगर करना है तो सत्तर छः सौ पाँच सौ के आसपास की बाई, सत्तर तीन सौ दो सौ का स्टॉप और इकहत्तर दो सौ का टारगेट पकड़ के चलना चाहिए।
ओके, तो ये सलाह आपकी तरफ से आ गई है Gold और Silver को लेकर मानव की तरफ से। प्रथमेश जी, आप अपनी राय रख दें Gold और Silver को लेकर, आपकी राय क्या है, क्या टारगेट है, क्या स्टॉप लॉस है?
Good evening Vishwa Mohan ji. मेरे ख्याल से मैं यहाँ पे थोड़ा कॉन्ट्रेरियन व्यू रखूंगा और आज के सेशन में अगर बात करें तो सत्तर हजार सात सौ के करीब मिलता है तो इसको बेचना चाहिए।
Good evening sir.
सत्तर हजार आठ सौ साठ का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, नीचे में सत्तर हजार तीन सौ के टारगेट रहेंगे। बट मैं यहाँ मानता हूँ कि सेवेंटी थाउजेंड एक बेसलाइन सपोर्ट है, सेवेंटी थाउजेंड के नीचे Gold फिलहाल जाना मुश्किल है, तो जितना सेवेंटी थाउजेंड के करीब मिले वहां पे एक्यूमुलेशन जोन होगा।
ओके, चलिए हमारे साथ कैमर्ज सादरी जी भी हैं। सादरी जी, एग्री मार्केट के हिसाब से आपसे बातचीत कर लेते हैं। मसालों के लिए काफी कमजोर हफ्ता रहा, लेकिन हफ्ते के आखिरी आते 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 थोड़ी रिकवरी हल्दी में दिख रही है। क्या लग रहा है जीरा, धनिया और हल्दी, इन तीनों पर आपकी राय क्या है?
नमस्कार विश्व मोहन जी।
नमस्कार सर।
आ, मैं आपसे सहमत हूँ कि हल्दी ने आज अच्छी खासी रिकवरी दिखाई है अपने प्राइसेस में, और जैसा कि हमारी ये हफ्ते भी बात हुई थी, आ, टर्मरिक में सर मैं अपनी बाइंग पोजीशन मेंटेन करना चाहूँगा। करंट प्राइसेस के हिसाब से आप तकरीबन सोलह हजार साढ़े चार सौ से लेकर सोलह हजार पाँच सौ के लिए बाय पोजीशन बनाए अगले हफ्ते के लिए, और मेरा स्टॉप लॉस रहेगा पंद्रह हजार आठ सौ।
ओके, तो यानी आपको हल्दी पे अभी भी बुलिश है और जीरा और धनिया इन दोनों काउंटर में अगले हफ्ते क्या हो सकता है सादरी जी?
विश्वमोहन जी, जीरा में मेरा अभी भी एक बेरिश सेंटीमेंट मेंटेन है, क्योंकि पहले हमने जो बात की थी कि भाई सत्ताईस हजार के आसपास में इसका काफी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, लेकिन ये हफ्ते में हमने देखा कि जीरा के जो करंट कॉन्ट्रैक्ट है सितंबर मंथ को छब्बीस हजार को भी नहीं ब्रीच कर पा रहे, तो इस वजह से अगले हफ्ते के लिए मेरा व्यू बेरिश ही रहेगा। आप चौबीस हजार चार सौ के टारगेट से सेल करें और मेरा स्टॉप लॉस रहेगा पच्चीस हजार पाँच सौ। धनिया की बात करें तो मुझे अभी भी धनिया में ऐसा नहीं लगता है कि इसमें कोई ट्रेंड रिवर्सल आया है या इसमें करंट प्राइसेस से भी कुछ ज्यादा बाइंग की उम्मीद एटलीस्ट अगले एक हफ्ते के लिए मुझे नहीं नजर आती। हालांकि फिजिकल में डिमांड थोड़ी बहुत पिकअप हुई है because of the correction in prices, लेकिन फिर भी मैं यही एक स्लाइटली बेरिश व्यू ही मेंटेन करूंगा। आ, मेरा टारगेट रहेगा तकरीबन 6625 और स्टॉप लॉस रहेगा 6870 से लेके 6880।
ये महेश जी हैं क्या? लग रहा है कि धनिया और भी नीचे आ सकता है, छियासठ पच्चीस तक गिर सकता है अगले हफ्ते, और जीरे पर भी आपका बेरिश व्यू ही है, लेकिन हल्दी मसालों के पूरे पैक में आपको पसंद आ रहा है। ग्वार सीड, ग्वार गम, इन दोनों को लेकर क्या राय बन रही? क्या यहां पर अब धीरे धीरे खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि ज्यादातर फंडामेंटल सपोर्टिव है, जितने भी बड़े ट्रेडिंग सेंटर हैं वहां पर सप्लाई कम है। आगे की चाल, अगले हफ्ते की चाल ग्वार सीड ग्वारगम की क्या रह सकती है सादरी जी?
विष्णु जी, ग्वार सीड ग्वार गम में मैं आपसे सहमत हूँ। मुझे लग रहा है हमें अगले हफ्ते में अभी करंट प्राइसेस से थोड़ी बहुत रिवर्सल आती हुई नजर आनी चाहिए। फिजिकल में भी हल्की फुल्की डिमांड आने लगी है, मिल वाले भी बाइंग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। ये वजह है कि ग्वार में मेरी अगले हफ्ते के लिए टारगेट रहेगा तकरीबन चौवन सौ रुपए के आसपास का और मेरा स्टॉप लॉस रहेगा बावन सौ और सितंबर एक्सपायरी कॉन्ट्रैक्ट। ग्वार गम में भी मेरी व्यू बाइंग की ही रहेगी। हम 10,500 से लेकर 10,550 तक के लेवल्स अगले हफ्ते आते हुए देख सकते हैं, जिसके लिए बाइंग बनाई जा सकती है और मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 10,200 से लेकर 210 के करीब।
ओके, कैस्टर में काफी अच्छा ट्रैक्शन दिखा, जिस तरह के हाजिर डिमांड थी, उसके बाद क्या ये तेजी अगले हफ्ते कंटिन्यू होगी क्या? कैस्टर की चाल किस तरह की दिख रही है आपको सादरी जी?
कैस्टर में विश्वमोहन जी बाइंग साइड पे ही लेवल मेंटेन करना चाहिए, क्योंकि फिजिकल के जो डिमांड है वो भी सपोर्टिंग है और जो सोइंग के आंकड़े आ रहे हैं वो भी कंपेयर टू लास्ट ईयर काफी पॉजिटिव है। तो इस वजह से कैस्टर में मेरी पोजीशन रहेगी बाइंग की। अगले हफ्ते के लिए टारगेट चौसठ सौ के आसपास का बनाया जा सकता है और स्टॉप लॉस रहेगा इकसठ सौ चालीस से लेके इकसठ सौ पचास के पास।
ओके, तो कैस्टर की तेजी जारी रहेगी, आपको लग रहा है 6400 तक के लेवल भी दिख सकते हैं। सर अब बात करते हैं कॉटन केक की। साधरी जी आपको क्या लग रहा है, अब थोड़ा महँगा हो गया है, 3200 के ऊपर खरीदारी बनती है या बेच कर जाना चाहिए कॉटन केक को?
विश्वमोहन जी, कॉटन केक मुझे लग रहा है एक बार के लिए ये सीजन में टॉप आउट हो चुका है। हमने तकरीबन बत्तीस सौ सत्तर के आसपास के प्राइसेस ये हफ्ते देखे हैं, प्लस जो अगस्त सितंबर का स्प्रेड हमने देखा पिछले दो तीन दिनों से, वो भी परसेंटेज टर्म्स में काफी हाई है, जो मेरे हिसाब से डिस्करेजिंग है फॉर करंट प्राइसेस।
हम्म, हम्म।
तो इसलिए मेरी व्यू रहेगी कि कॉटन सीड ऑयल केक को आप इकतीस सौ रुपए के टारगेट के लिए बेच के चले और मेरा स्टॉप लॉस रहेगा तैंतीस सौ, जो इस साल का अगर हिट होता है तो हाईएस्ट प्राइस हो।
ओके, तो चलिए अब नॉन एग्री मार्केट की तरफ वापस से लौटते हैं, जहाँ पर बेस मेटल्स में हफ्ते के आखिर में आते आते अच्छी रिकवरी दिख रही है। हफ्ते भर की बात करें तो करीब करीब दो दो परसेंट के आसपास की तेजी ही ज्यादातर मेटल्स में दिख रही है, लेकिन सप्लाई को लेकर चिंता है, खास करके कॉपर की सप्लाई, चिली से सप्लाई को लेकर चिंता है। आ, अगला हफ्ता बेस मेटल्स के लिए कैसा होगा? प्रथमेश जी, अगले हफ्ते के हिसाब से पोजिशनली आप बेस मेटल्स पे राय दे, कोई टॉपिक आपकी तरफ से?
मेरे ख्याल से सप्लाई में डिस्टर्बेंस जो आई थी उसका जो इम्पैक्ट है वो ऑलरेडी कैप्चर हो चुका है। तो नया कोई रिस्क प्रीमियम इसमें ऐड होता दिखाई नहीं दे रहा है। 800 मेक और ब्रेक सिचुएशन रहेगा कॉपर के लिए। तो फिलहाल के लिए मेरे ख्याल से पॉसिबल है कि अगर 800 ब्रेक नहीं होता है ऊपर में तो एक बार के लिए ये नीचे आ सकता है, 780, 76, 770 तक नीचे आ सकता है। तो सेल ऑन रैली कीजिए इसको अराउंड 800 के पास 810 का स्टॉप लगाइए और नीचे में टारगेट अराउंड 780 और 770 के रखिए।
ओके, आप बताइए आपकी राय बेस मेटल्स पर क्या है और कोई टॉपिक मेटल्स पूरे पैक में से मानव?
जी बिल्कुल, मेरे ख्याल से बेस मेटल्स की बात करें तो डेफिनेटली जिंक और कॉपर पे थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। एल्यूमिनियम में रिसेंटली बहुत अच्छी रैली आई है, लेकिन जिंक हमेशा लीड करता हुआ देखा है पिछले एक महीने की अगर बात करें तो। मेरे ख्याल से जिंक 259 के आसपास मिले तो बाय करना चाहिए, 254 का स्टॉप बना के 268 का टारगेट रख सकते हैं। कॉपर में मैं थोड़ा ऑपोजिट साइड में हूँ प्रथमेश जी से, बट डेफिनेटली 780, 770 से बहुत बार हमने पलटते हुए देखा है, तो वहाँ से एक अच्छी सपोर्ट हमने आती हुई देखी है। तो ओवरऑल मेटल्स में मैं अभी भी बाइंग की तरफ रहूँगा।
लगता है बाइंग है और कॉपर आपकी टॉप पिक है, आठ सौ पांच रुपए के टारगेट के लिए खरीदारी की सलाह मानव की तरफ से आ रही है। चलिए वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब हम लौटेंगे तो डायमंड को लेकर एक एक्सक्लूसिव खबर लेकर आएंगे कि क्या कुछ डायमंड मार्केट में हो रहा है, क्यों इंडिया के डायमंड मार्केट को चीन क्यों खराब कर रहा है, इस खबर पे बातचीत करेंगे। साथ ही खाने के तेल को लेकर एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है जीजीएन रिसर्च की, वो भी आपको बताएंगे ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। अब बात कर लेते हैं कच्चे तेल की। कच्चे तेल की चाल अगले हफ्ते किस तरह की रह सकती है, क्या करना चाहिए, कहां पर मौके हैं। प्रथमेश जी बताइए, क्रूड की चाल किस तरह की दिख रही है और क्या करना चाहिए ट्रेडर्स को अब?
अ, मेरे ख्याल से क्रूड में 6420 के आसपास इसको बेचना चाहिए, अ, 6500 का स्टॉप लगाना चाहिए, नीचे में टारगेट 6200 के रहेंगे।
क्रूड को लेकर क्रूड में बिकवाली और बढ़ेगी, यहां पर नीचे की तरफ बासठ सौ रुपए तक भी क्रूड आ सकता है। आप बताइए मानव, आपकी राय कच्चे तेल पर?
आ, मैं सहमत हूं प्रथमेश जी से। क्रूड में बिल्कुल ऊपर की जो लेवल से वो टिक नहीं रही है, 6700 से फिर से एक बार कंटिन्यूस सेलिंग आती हुई दिखे तो 6430 के आसपास बेचने की सलाह रहेगी। 6560 का स्टॉप और 6200 का टारगेट एक्सपेक्ट हो सकता है।
सलाह है कच्चे तेल को लेकर, दोनों एक्सपर्ट्स को लग रहा है कि यहां पर बेचकर ही जाना चाहिए। नेचुरल गैस हफ्ते के आखिरी दिन ढाई परसेंट से ज्यादा की कमजोरी दिखी, हालांकि हफ्ते भर में या महीने भर में देखें तो रिकवरी ठीक ठाक दिखी है नेचुरल गैस में। कूलिंग डिमांड यूएस में बढ़ने की बात हो रही है। मानव, आपकी कॉल क्या है नेचुरल गैस को लेकर?
नेचुरल गैस में विश्वमोहन जी एक बड़ा रेंज है डेफिनेटली 178 नीचे में 195 ऊपर में। ऊपर के लेवल से काफ़ी अच्छी करेक्शन आ गई है। मेरे ख्याल से फिर से एक बार वो सपोर्ट के करीब है, वहां से खरीदारी दिखनी चाहिए। तो 180 के आसपास हम बाइंग की सलाह देंगे। 174 का स्टॉप और 192 का टारगेट नेचुरल गैस में होना चाहिए।
ओके, आप बताइए प्रथमेश जी, नेचुरल गैस क्या व्यू बन रहा है, क्या करना चाहिए यहां से?
ऑप्शन खरीदे, खरीदे 180 का।
जी
अ, इसका जो, अ, प्राइस है प्रीमियम का 10 रुपये है, स्टॉप लॉस 7 रुपये का, टारगेट 16 रुपए के लिए।
ओके, एक दर्शक है, हालांकि इन्होंने नाम नहीं भेजा है, gold पर अपना व्यू जानना चाह रहे थे कि क्या करना चाहिए gold में अगले हफ्ते, क्या करे, किस तरह की चाल रहेगी। आप बता दीजिए मानव, gold पर इनको राय।
Gold में मेरे ख्याल से सत्तर हजार का बहुत अच्छा सपोर्ट है। सत्तर हजार के ऊपर जब तक ट्रेड कर रहा है बाइंग में ही रहना चाहिए। इमीडिएट बेसिस पे सत्तर पाँच सौ के आसपास अगर मिलता है तो बाई कीजिए। सत्तर तीन सौ का स्टॉप और इमीडिएट इकहत्तर दो सौ का टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
ओके, अगले दर्शक है क्रिश हैं, दिल्ली से रेगुलर कॉलर हैं हमारे। कॉपर में क्या रहेगा? कॉपर में प्रथमेश जी क्रिश को क्या करना चाहिए?
साढ़े सा-, सा-, आठ सौ के आसपास आए, इसको बेचे, 804 का स्टॉप लगाए, टारगेट 789 के लिए रखे।
ओके, चलिए अगले दर्शक gold पर है, इनका नाम है रोशन फेरवानी है, कटनी एमपी से। gold के ऊपर अब जाना कि क्या करना चाहिए, इकहत्तर हजार के बेहद करीब है, क्या आप निकल जाए या बने रहे, क्या सलाह देंगे प्रथमेश जी इनको?
I think seventy one thousand ऊपर वाला रेंज और नीचे वाला रेंज जो है सेवेंटी थाउजेंड है, तो seventy thousand, seventy one thousand के जितने करीब आए वहां पे मेरे ख्याल से इनको एग्जिट कर लेना चाहिए। सेवेंटी थाउजेंड के यहाँ पे इनको एक्यूमुलेट करना चाहिए।
ओके, अगले दर्शक है प्रवीण है पुणे से। चांदी कब किस भाव पर बाई करे लंबी अवधि के लिए? मानव आप बता दीजिए इनको किस भाव पे खरीदना चाहिए, इनको लंबी अवधि के लिए निवेशक लग रहे हैं ये।
जी बिल्कुल, मेरे ख्याल से चांदी में एक साथ ऑल इन नहीं जाना चाहिए, स्टैगर्ड वे ही एक अप्रोच होना चाहिए। नीचे में अस्सी हज़ार बहुत अच्छा एक सपोर्ट है, बहुत बार वहां से पलटा है। इमीडिएट बेसिस पे ये लेवल एक अच्छा है। अ, थोड़ा इन्वेस्टमेंट करने के लिए डेफिनेटली पार्ट पार्ट में अगर इन्वेस्ट करेंगे तो एटी वन फाइव हंड्रेड फिर वापस नीचे आएगा तो eighty one eighty eight hundred वैसे करके अगर नीचे में बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी रखेंगे तो बेटर होगा। इमीडिएट बॉटम मेरे ख्याल से डेफिनेटली उसके करीब है, एक बेस बन रहा है, तो अस्सी हजार के ऊपर जब तक है हम बाइंग में रहेंगे। इमीडिएट बेसिस पे एटी वन हंड्रेड का स्टॉप जो हमने सपोर्ट बताया और eighty four, eighty four two hundred का एक इमीडिएट टारगेट है। अगर उसके ऊपर निकलता है तो मेरे ख्याल से एटी सिक्स थाउजेंड के लेवल रहेंगे, लेकिन डेफिनेटली स्टेप बाय स्टेप चांदी में जाना चाहिए।
ओके ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं डायमंड को लेकर, और डायमंड पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ महेश सोनानी है, चेयरमैन है सोनानी इंडस्ट्रीज के। अब चिंता यह है कि चीन से जो रफ डायमंड का जो इंपोर्ट हो रहा है उसको लेकर इन इंडस्ट्री की, घरेलू इंडस्ट्री की चिंता है। इनका कहना है कि जो H P H T diamond जो चीन से बनाया जाता है, एच पी एच टी यानी हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर वाला डायमंड जो लैब डायमंड के कैटेगरी में आता है, एक सी वी डी और दूसरा एच पी एच टी। तो एच पी एच टी से जो चीन से जो रफ डायमंड इंपोर्ट हो रहा है उस पर सिर्फ आधे परसेंट की ड्यूटी लगती है। उसका असर ये हो रहा है कि वहाँ घरेलू बाजार में काफ़ी ज़्यादा डंपिंग हो रही है। इसी मुद्दे पर बातचीत करते हैं। मैं महेश सोनानी जी हैं, लैब डायमंड के बड़े कारोबारी है। क्या हो रहा है सर, क्या दिक्कत है? सरकार से आप क्या रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं, कैसे इस डंपिंग को रोका जा सकता है जो चीन से आ रहा है?
इनसे जो मटेरियल अभी जो हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर से जो डायमंड बन बनता है वो जो आ रहा है वो मटेरियल के अंदर पीपीएम लेवल में मेटल कंटेन होता है और जो मेटल कंटेन की वजह से ये जेम एप्लीकेशन के लिए अच्छा गुड्स नहीं है। ओके, वो जेम के लिए लायक नहीं है। ओके, तो इंडियन मार्केट के अंदर सीवीडी डायमंड्स का इनफ मैन्युफैक्चरिंग है और इसके वजह से, और ये जो सीवीडी डायमंड्स है this is the extraordinary property for gem. तो ये मेरा आज मानो के जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को रिक्वेस्ट है कि ये मटेरियल को करना चाहिए और
बात नोट हो गई है, हम कोशिश करेंगे कि सरकार तक ये बात पहुंचे। आप लोगों की डिमांड कनेक्टिविटी की कुछ दिक्कत है महेश जी, फिर से किसी दिन हम आपको जोड़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपको बता दें कि चीन से जो H P H T diamond dumping हो रहा है भारत में, इससे सिर्फ लैब डायमंड मार्केट पर ही नहीं, जो नेचुरल डायमंड का मार्केट है उस पर भी काफी असर हो रहा है, क्योंकि चीन इसका फायदा उठा रहा है। आधे परसेंट इंपोर्ट ड्यूटी पर वहां से रफ डायमंड का इंपोर्ट हो रहा है, जिससे पूरे मार्केट पर इसका असर हो रहा है। सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए। लेकिन चलिए एक और अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। हमारे साथ उस खबर के साथ नीरव देसाई हैं, जीजीएन रिसर्च के पार्टनर हैं। नीरव जी, बहुत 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 शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सर, अगस्त को लेकर आप लोगों ने एक रिपोर्ट निकाली है कि अगस्त में खाने के तेल का इंपोर्ट कितना हो सकता है। ये किस बेस पर आपने ये इंपोर्ट निकाले है, ये इंपोर्ट को लेकर जो अनुमान आप लोगों ने निकाला है, और इसका मार्केट पर क्या असर होगा, भाव पर इसका क्या असर होगा, आगे मार्केट को कैसे देख रहे हैं खाने के तेल के मार्केट को?
देखिए, ये जो हम रिपोर्ट निकालते हैं, ये रिपोर्ट निकालते हैं जो वेसल्स डिक्लेयर हो गए हैं इंडियन पोर्ट्स पे अराइवल के लिए, और चूंकि अब ये आज 16 अगस्त हो चुकी है तो प्रैक्टिकली जो भी वेसल्स आने वाले 10-12 दिन में यहाँ लगने वाले हैं वो ऑलरेडी इन्फॉर्म कर देते हैं हमारे यहाँ के कस्टम्स को कि ये आ रहा है। तो ओवरऑल इस मंथ भी अच्छा इंपोर्ट है। लास्ट ईयर जुलाई में about ten ten point nine lakh ton palm था, इस बार nine point five lakh ton palm है। जनरली अमूमन हम palm between six to eight lakh ton मंगाते हैं, पर ऐसा नहीं है कि इससे ज़्यादा नहीं मंगाते हैं, बट एक ये एवरेज रेंज है। उसके सामने लास्ट मंथ भी 10.9 लाख टन की इंपोर्ट थी, इस बार भी 9.5 है। सोया का इंपोर्ट भी जनरली 3 3.5 के बीच में रहता है, वो लास्ट मंथ 3.92 लाख टन का था, इस बार 4.5 लाख टन का है। सनफ्लावर का इंपोर्ट क्योंकि पिछले मंथ भी 3.6 का था और इस मंथ भी 3 का है, तो ओवरऑल इंपोर्ट लाइनअप अच्छा है। अगर हम बात करें तो अबाउट तेरह चौदह बारह से चौदह लाख टन का इंपोर्ट रहना चाहिए इंडिया में, पर लास्ट मंथ भी 18.47 लाख टन का इंपोर्ट था, इस बार भी 17 लाख टन का इंपोर्ट संभव है। सो ओवरऑल मैं ये बोलूंगा कि इंडियन इंपोर्टर्स ने माल अच्छा खरीदा है, और पिछले मंथ भी आया है अराइवल अच्छा, इस मंथ भी है। So overall stock at ports, pipeline stocks, ये सब थोड़ा थोड़ा इंप्रूव हो रहा है, अवेलेबिलिटी अच्छी रहेगी। जहां तक कि मार्केट की मैं बात करूंगा तो एक एडिबल ऑयल काफी रेंज बाउंड मार्केट में चल रहा है, बहुत बड़ी दोनों तरफ की मूवमेंट नहीं है। सिर्फ अभी शिकागो ऑयल में अगर हम देखेंगे तो 40 पॉइंट का ब्रेकडाउन मार्केट ने दिया है, जिसके कारण एक सेल ऑफ आ रहा है, जो वैसे South American basis market adjust कर रहा है कि जितना शिकागो फॉल आ रहा है उसका अमूमन 70-80% वो बेसिस को इम्प्रूव भी कर रहा है, बट नेट नेट इससे थोड़ा बहुत मार्केट पिछले 2-3 सेशंस में घटा है। बट I think इसके कारण इंडिया इस अपॉर्चुनिटी का फायदा ले रहा है और इंपोर्ट अच्छा कर रहा है। स्पेशली ओएनडी मंथ्स में पाम एंड सोया दोनों में अच्छा बाइंग हो रहा है। पाम में 930 35 के बीच में अच्छा इंडिया ने बाइंग किया था। सोयाबीन ऑयल में ओएनडी में 950 से लेके 960 डॉलर्स के बीच में कंटिन्यूअस पिछले दो तीन सेशंस में अच्छा ट्रेड हो रहा है। सो इंडिया नियर बाय का जो प्रीमियम प्रोडक्ट है उसको थोड़ा कम ले रहा है, क्योंकि जैसे आप देख रहे हो हमारे यहाँ इंपोर्ट लाइनअप पिछले दो महीने में अच्छा रहा है, तो we can consume our stocks. उसी के सामने जो इनवर्स में उल्टे बदले में हमें चीपर फॉरवर्ड ऑयल मिल रहा है उसको हम बुक कर रहे हैं। सो, यही स्ट्रैटेजी रही है, एक रेंज में मार्केट्स चलते आ रहा है और उसको India I would say right तरीके से यूज कर रहा है।
ओके, शुक्रिया नीरव जी, वक्त कम है, ज़्यादा बात नहीं हो पाई आपसे, आगे ज़रूर बात करेंगे। शुक्रिया आपका, आपने ये रिपोर्ट हमारे दर्शकों के साथ शेयर की। प्रथमेश जी, मानव जी और कमर सादी जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे दर्शकों के सवालों के जवाब भी दिए और अगले हफ्ते के हिसाब से बेहतरीन ट्रेडिंग कॉल्स भी आपने शेयर किए। तो Commodity Fatafat वीकेंड स्पेशल को यहीं समेटते हैं, लेकिन बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।